Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, आज 25 April है तो मैं पूरा अपडेट लेके आया हूं आपके लिए कि क्या-क्या बड़ी अपडेट आई है। सीबीएसई के द्वारा बहुत बड़ी अपडेट्स आई है, तो जो आगे आपके भी स्टेट में लागू हो सकता है तो उसको हम डिटेल में देखने वाले हैं। आप देख रहे हैं सीबीएसई के दो टैब मैंने ओपन किया और ये लेटेस्ट न्यूज आई है, अभी अभी ये सारी न्यूज़ेस आई है। तो पहले हम जो थोड़े छोटे न्यूज़ेस है उनको हम सॉल्व कर लेते हैं, उनको हम बता देते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने टेंथ के पेपर को कैंसिल कर दिया गया एंड ट्वेल्थ के जो पेपर है उसको वन फर्स्ट जून को वो बताने वाले, सेम एज सीबीएसई। इसलिए मैंने बोला जो सीबीएसई का अभी का जो डिटेल आया वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे सारे स्टेट में लगने वाला है। सिमिलरली अगर हम बात करेंगे, कर्नाटक गवर्नमेंट ने बोला कि हम अपना पेपर जो है वो शेड्यूल डेट पे ही रखेंगे, लेकिन अब उन्होंने एक ये दिया है कि जो उनका प्रैक्टिकल एग्जाम है उसको उन्होंने पोस्टपोन कर दिया है, बोला थियरी पेपर के बाद होगा। मतलब वो अभी भी अपने बात पे अड़े हुए हैं, मतलब स्टूडेंट्स की जान तो आप समझ सकते हो, अभी फिलहाल तो यहाँ पे कोई सोच ही नहीं रहा है। एमपी की बात करेंगे सो एमपी गवर्नमेंट का भी यही डिसीजन है कि कल हो सकता है शायद Board Exam के ऊपर बड़ा अपडेट एमपी के स्टूडेंट्स को आ सकता है। टेंथ एंड ट्वेल्थ के एग्जाम्स के ऊपर जो भी डिसीजन होगा वो कल हो सकता है। मतलब कमिंग वीक में जो बोला था, ये दो वीक जो जो वीक गया और जो वीक आ रहा है इसमें कुछ बड़े अपडेट्स आपको मिल सकते हैं। अब हम बात करेंगे स्टूडेंट्स की जो सीबीएसई के बच्चे जिनका टेंथ का पेपर कैंसिल किया गया था उनको इलेवेंथ में प्रोविजनल एडमिशन दिया गया है। स्टूडेंट आप बात समझ सकते हो, यही सारे स्टेट्स में लागू हो जाएगा, तो आप इस बात को समझिए। तो सबसे पहली चीज है कि मुझे कभी-कभी मैं ऐसा देखता हूं ना, मुझे बहुत ज्यादा ऐसा लगता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कितना एक्टिवली, खासकर जो एजुकेशन का पार्ट में बात कर रहा हूं, कितना सीबीएसई वाले पार्ट कितने एक्टिवली उस चीज को वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं और उस पर एक्टिवली काम कर रहे हैं। जबकि मैं देख रहा हूं कि बाकी सारे स्टेट सिर्फ सीबीएसई को फॉलो कर रहे हैं कि उन्होंने कैंसिल किया कैंसिल, अब जो वो करेंगे उसके हिसाब से। तो दो बड़ी खबर आई है खासकर सीबीएसई के लिए। तो यहां पे पहली चीज है कि जो इंटरनल असेसमेंट था उसका जो सीबीएसई ने प्लान था वो उन्होंने स्टार्ट भी कर दिया टेंथ के, और बहुत सारे स्कूल से उन्होंने रिपोर्ट ले भी ली। मतलब बाकी सारे स्टेट अभी भी सोच रहे हैं कि कैंसिल करना है कि पोस्टपोन करना है, सीबीएसई यहां पे रिजल्ट बनाने के भी तैयारी में लग चुका है, लगभग प्रोसेस उसने कंप्लीट कर लिया। तो यहां पे हुआ क्या है कि सीबीएसई ने सभी स्कूल को बोला है कि आप अपने बच्चे के जो भी इंटरनल या ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी टेस्ट हुए उनके बेस पे आप अपना रिजल्ट यहां पे हमको भेज दीजिए। एंड बहुत सारे स्कूल्स ने अगर आप देखते हो वो सारे इंफॉर्मेशन दे दिए, जो भी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन उन्होंने कंडक्ट किए थे इस साल में उसका सारा अपडेट उन्होंने सीबीएसई को भेज दिया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि सीबीएसई के रिजल्ट जल्दी लग सकते हैं। अगर सीबीएसई ये सारा काम चालू कर दिया तो बाकी सारे स्टेट बोर्ड्स भी कमिंग वीक में स्टार्ट कर देंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी फैसला, सबसे बड़ा काम जो सीबीएसई ने किया, आप देख रहे हैं कि 25 April का ये न्यूज है, सीबीएसई ने जो टेंथ के स्टूडेंट थे उनको इलेवेंथ में एनरोल कर दिया ऑन प्रोविजनल बेसिस। मतलब बच्चों की पढ़ाई ना खराब हो इसलिए सीबीएसई कितना फटाफट डिसीजन ले रहा है और करेक्ट डिसीजन ले रहा है। टेंथ का पेपर कैंसिल हुआ, रिजल्ट आने में टाइम लग सकता है, आगे भी कंडीशंस खराब हो सकते हैं, तो जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं इलेवेंथ का उनकी पढ़ाई चालू कर दी। अब आप लोग में ये क्वेश्चन आएगा कि सर फिर ये हो कैसे रहा है, रिजल्ट तो बना नहीं तो कोई भी साइंस ले सकता है क्या, कोई भी आर्ट्स ले सकता है क्या? नहीं, सीबीएसई मैं बोला ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थोड़ा बहुत काम कर दिया है यहाँ पे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक एप्टीट्यूड टेस्ट रख दिया, ओके। जो बच्चा उस एप्टीट्यूड टेस्ट को क्वालिफाई कर ले रहा है उस बच्चे को वो अपने स्ट्रीम में एडमिशन दे दे रहे हैं। लेकिन ये एक प्रोविजनल है, ये कंफर्म नहीं है, बाद में मतलब आपका रिजल्ट बनेगा तो उसको भी चेक किया जाएगा कि आप रिजल्ट के हिसाब से भी मैच कर रहे हो कि नहीं। लेकिन जो एक सीईटी एंट्रेंस वाला जो हम बात कर रहे थे वो लगभग थोड़ा बहुत यहाँ पे उस चीज को सीबीएसई फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि उन्होंने एक टेस्ट कंडक्ट किया है एंड उस टेस्ट के बेस पे वो एडमिशन ले ले रहे हैं। तो उसका जो रजिस्ट्रेशन उन्होंने स्टार्ट किया था वो दिल्ली में खासकर नाइन्थ जून तक चलने वाला है। तो जो कैंडिडेट्स अभी तक नहीं किया आप इस चीज़ को कर लीजिए। एंड ये बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर आप एप्टीट्यूड टेस्ट देते हो, यहाँ पे देखो लिखा है एप्टीट्यूड टेस्ट, एप्टीट्यूड टेस्ट को आप जब पास करते हो, क्वालिफाई करते हो, मतलब एक मिनिमम मार्क्स उन्होंने रखा और उस बेस पे वो एडमिशन ले ले लेंगे। लेकिन अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि कमिंग वीक में जो रिजल्ट्स या कमिंग वीक या आगे भी जब सीबीएसई के रिजल्ट्स आएंगे तो साइंस का कितना कट ऑफ जाएगा। तो last year it was something 95 above and आपका कॉमर्स जो था वो 90 अबव, क्योंकि सीबीएसई में मार्क्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं ऐसा देख रहा हूँ तो ओवरऑल सीबीएसई जो खासकर एजुकेशनल डिपार्टमेंट है उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। अनलाइक कि बाकी स्टेट्स में मैं देख रहा हूँ कि स्टूडेंट्स के साथ पॉलिटिक्स हो रहा है या उसको अननेसेसरी एक्सटेंड किया जा रहा है कि देखे देख लेंगे देख लेंगे। मतलब एक जो डिपार्टमेंट होता है जैसे एजुकेशन डिपार्टमेंट, तो उसका पूरा फोकस होना चाहिए उस स्टेट का, या अगर आप सेंटर के तो सेंटर के पूरे एजुकेशन। तो सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत क्लियर दिख रहा है। लेकिन कुछ स्टेट्स में ऐसा हो रहा है कि वो अपना काम छोड़ के किसी और के काम के पीछे वो ज्यादा भाग रहे हैं, तो ये भी एक गलत है। एंड I would request कि बच्चों लोग के साथ आप बात समझिए कि उनके ऊपर कितना ज्यादा प्रेशर है। यहाँ पे एक जगह पे हम एग्जाम पोस्टपोन्ड हो रहा है कि कैंसिल हो रहा है वो नहीं बता पा रहे, और दूसरा जगह वाले ने कैंसिल भी कर दिया, रिजल्ट भी इन प्रोग्रेस में रख दिया है पूरा, एंड आगे की पढ़ाई भी चालू कर दी। तो दिस शोज दैट वो एफर्ट जो उस सीबीएसई लगा रहा है वो अपने आप में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। सो स्टूडेंट्स आपका क्या राय है आप डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताना। And thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।